प्रश्मी शर्मा कैमेरामेन शुमम भगत के साथ इस समय वेम वाल के बिल्कुल सामने है जहाँ पर राश्रे बजदंग दल द्वारा यहाँ पर फूतला फूंका जारा और रोश परदशन किया जारा जिसना से आप जानते हैं कि यहाँ पर आज डाक्टर फारूक उब्दिल कि अब सुर्ण करें यहाँ जारा जारा जानते हैं अब जारा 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 जाराएं दूर पूंका बादी इसके अंधर गई है वो भी आज से हमारी दिनमें गेश रही हो चुकी हैं क्या कारण रहा क्यों विरोध पतर्शनांकिकर लगतार आप हो कर रहे हैं देखें गुपकार गैंग वो गैंग है जिनको गरदारों के टोले की संग्या दी गई है यह वो गरदार हैं जो पाकिस्तान के फेवर लेते हैं जो चाइना के फेवर लेते हैं जो अफगानिस्तान यानि की तालीबान का फेवर लेते हैं यह लोग हमेशा पाकिस्तान की हमायद करते नजरा हैं यह उन लोगों के हमायदी रहे जो आंतकवादी हैं आई एसाई और पाकिस्तान के जंडे लहराने वाले जेल के अंदर ने जो पत्थरबाज हैं उनकी हमाइद करते नजरा हैं यह हमेशा देश के खिलाब जैर उगलते रहे हैं तो इनको हम गदारों का टोला नहीं कहेंगे तो क्या कहेंगे इसलिए आज हम इंका विरोध कर रह आज होने जारी है डाक्टर फारुक दूला के आवाज पर आपने पूतला किसका जलाया देखिए आज हमने गुपकार गेंग का पूतला को कहा है यह अपने आपको अलग दिखा रहे हैं कि हमने आल मीट आल पार्टी मीट की है लेकिन यह गुपकार गेंगी है मुझे पता तो उस सुरक्षा के अंदर यह मीटिंग कर रहे हैं देखिए इससे यह पता चलता है कि जम्मू के लोगों ने इनको रिजयक्ट किया और जो जम्मू के लोग इनके साथ गें वह केवल ब्रियानी खाने गें उनका जनादार यहां कुछ नहीं है चार लोग नहीं उनके आज वो बात करते हैं अरे यह सब गरदार जो हैं वो आई यहान पर लगाघगी अपने आप सामने आएगा और उनको शर्मिंदार को थे उनकी जिन्हों ने पनाया उनका क्या वजूद था देश के अंदर लोग उनको भगवान की तरह पूछते थे आज उनकी शबीवी कहीं न कहीं दुमल नोती नजर आ रही है जिसको हम मानते थे जिसको हम हिंदुवादी मानते थे आज वो गुपकार गैंग के साथ बैठेगा तो हमारे दिल को ठेस पहुचेगी क्योंकि उनके पाउंडर मेंबर हमारे आदर्श रहे हैं देखिए वो क्लीर हो चुका है कि ऐसा कुछ एजंडा था ही नहीं चाहे वो रफ्यूजी थे चाहे गोर्खा समाज के थे या अन्य जैसे बालमी की समाज और कई लोग जो है वो बहार से यहां पर आकर बसे हुथे काजिक कई बरसों से कई सो साल से उनको जो है जो उनको न कर रहे हैं उनको नाजिरता देने की बात थी बाकी ऐसा कुछ नहीं था कि अब इन्हों ने आप इस अजंडे को इसका इस्तमाल करके राइनिती करने का काम जो है इस गुपकार गैंग ने यानि कि गरदारों के टोले नहीं कि आपने चैलेंज दिया था कि जम्मू में आता है भी तो सिस्टा यहाँ जम्मू का हिस्सा ही आता है देंगे मैं बतां फारुद उल्ला की कोटी के ओपर कितनी ज्याधा सुरक्षya अधर चुनि को कितनी सुरक्षा वहां पर होती है आज ये पर्टिंडी के अंदर गुस्ने नहीं दे रहे किसी अंजान व्यक्तिक बातने कि मिन आपका अदर यहां और यह वहां पर गुष्कर कर रहे हैं कि वहां का कोई विक्ति वहां पर आएगा नहीं पर पहुंच सकती हैं तो यह पारुदुला की कोटी कोई गुवर्नराउस से बड़ी नहीं है क्या लगता है डेलीबिरेटस पर फिट से करवाई जा रही है क्या है पहले आप जिताब नहीं दिति कि ऐसी इस थारा की मीटिंग हो चाहे नहीं हो बाहर के विक्ति को अंदर परदशन करने की इजादत नहीं है तो ऐसी जगा पर ये मीटिंग कर रहे हैं सोची समझी साजिस के दार देखें महोल खराब हो सकता यह नहीं हो सकता यह उनकी सोच है लेकिन हम गरदारों का विरोज कर रहे हैं जो लोगों ने पाकिस्तान के अंदर परिखशिक आंतगवादियों के जो युआ है जो आतगवादियों का दामद फामा चाहिए युआ के ज़ैब पाकिस्तान तरवाजी ने उनुनका Peng पाकिस्तान के साथ बातचीत होने चाहिए हमने उनका तब विरोध किया था और आज भी कर रहे हम अपने स्टेंड पे अडिक हैं हम देश हीत्र में बात करेंगे जो देश दिरोईयों का साथ देगा हम उसके खिलाब को खड़े रहेंगे साथ बेस्ता में राश्टर बजरंग दल के जो की प्रधान है राकेश बजरिंग जी इन्होंने कहा के आज इस तरह से आल पाटी मीट का फारुक उपदुला के घर में योजन किया गया वो कहीना कल घुपगार गया है की मीटिंग होने जारी जो हमेशा देश विरोधी बाते करते देश विरोधी गती वीदियो में हमेशा उन्हें प्रोसान करते हैं चलते हैं इन्होंने पहले ही कहा जम्मू के किसी भी एरिया में इस तरह की मीटिंग नहीं पर वही उन्होंने दूसरी तरव कहा कि इस एरिया को जो भटिंडी का रही है सवेदर शीन माला जाता है और पैनी नजर रहती है आके पर शासन और सरकार की सेरिया पर उसी के चलते डाक्टर फारूक अब्दुला के घर आज आल पाटी मीटिंग होने जा रही है जिसमें जम्मू के कुछ नेता भी जिसका रकेश बजरंगी जी ने विद्रों भी किया है उन्होंने इसके साब नी दीती इस तरह की मीटिंग यानिग पर फिलाल यहां पर पुरी तरह आप देखी चोक सी बरती जा रही है पुरी तरह से ताइनात कर दी गई है किसी को भी यह तरह के पर अंदर जाने की अनुमती नहीं है उसी के चलते यहां पर पुतला फेंश पुगा गया कि क्या सामने निकल कर रहा था जो भी हमारे पास अपडेट आगा हम आप तक जुरूर लाएंगे अपने कमेंड अपने सुजा जरूर दीजिए इस वीडियो को जितना से कि शेर कीजिए चुड़े रिया सिमार्च अगले अपडेट के लिए जहें जबार